तो गाइस आज हम करने वाले हैं अपनी फॉर्चुनर को फिर से वाइट करना परेशान हो गया विखुद आपको पता है अच्छल जो कलर है वह वाइट है तो हमने ब्लैक इसमें पीपेएफ कराई थी अच्छा तो बस हमका पुरानी फॉर्चुनर की याद आ रही थी वाइट कलर की तो हमने सोचा है कि इसका हम सारा पीपेएफ खुद ही निकाल देंगे खीच खीच के क्योंकि यह लेयर है बस पनी की लेयर है तो वह निकालनी है बस अच्छा तो चलो स्टार्ट तीनो भाई खीचते न निकाल देते हैं खीचो दब लगा के है अब बलैक में देखने के आधा होगी ना तो वाइट अच्छा लग रहा है जो अब तो इसका पेंट वैसे का वैसी है जो कितना सैटिस्फाइंग लग रहा है यह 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 ना बोला तु पहले क्या बोला चल चल ला इसे कैसे बुझेगी बात तो सही है अब चपल जल जाएंगे तरे तुमसे ना हो पाएगा गाइस यह गाड़ी आपने चला लिए 50,000 किलोमेटर भाई और वी तो कुछ भी इसने प्राब्लम ने आई है मतलब इतनी बढ़िया गाड़ी है पच किलोमेटर में अभी भी नई किता चल कि एक दम इसको ना मैंटेंड करना बहुत मुझी लोड़ा था एक दिन में गंदी जाती थी बट वाइट ना बाई एक हथते तक भी पड़े रहेगी तो भी गंदी और मम्मी जी खुश जाएगी में तो मम्मी जी को ब्लैक फॉर्च प्लास्टिक पर मून लगाते अभी आसे प्लास्टिक से कैंसर होता है बता आपको बात तो सही है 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 है